हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A14 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की heating की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो हीट करता है तो सबसे पहले आपको इसके सॉल्यूशन के लिए करना ये है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है। प्रॉब्लम क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन हीट करता है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की समस्याएं जो है वो दूर हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ना कुछ बातों का और भी ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों, आपके जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन को चार्जिंग पे लगाते हैं ना, तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को चार्ज करने के लिए हमेशा आपको अपने मोबाइल फ़ोन के साथ वाला जो ओरिजिनल चार्जर होता है उसे ही आपको यूज़ करना है। कभी कभार ऐसा होता है ना कि हम कभी भी किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन का चार्जर यूज़ कर लेते हैं अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए, इससे हमारा मोबाइल फ़ोन जो है ना हीट होता है, क्योंकि देखिए दूसरे मोबाइल फ़ोन का जो चार्जर होता है वो हमारे फ़ोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। एक चीज़ और ध्यान रखनी है, देखिए आपको ना कभी भी अपने मोबाइल फ़ोन को चार्जिंग पे लगा के अपने फ़ोन को इस्तेमाल नहीं करना है। काफ़ी सारे लोग जो अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगाने के बाद अपने फ़ोन को इस्तेमाल करते हैं, जिसके कारण भी मोबाइल फ़ोन हीट करता है, ठीक है ना। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको कुछ और भी सॉल्यूशन बताता हूँ। आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का एक बार जो है सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना, हमारे फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड में ये सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। यहाँ पर आपको इस वाले पेज में कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है तो उससे आपको टैप <coughs> टैप करना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो heating की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है। देखिए कभी भी आपके फ़ोन की जो ब्राइटनेस होती है ना, ये ब्राइटनेस को आपको ना ज़्यादा फुल नहीं रखना है, ठीक है ना। ये बिल्कुल ही फुल नहीं रखना है। मोबाइल फ़ोन की ब्राइटनेस जो है वो फुल रखने से भी हमारा मोबाइल फ़ोन जो हीट करता है। आपको ब्राइटनेस को उतना ही रखना है जितनी आपको ज़रूरत है, ठीक है ना। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। अब देखिए दोस्तों, सबसे आखिरी प्रोसेस आपको करना ये है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को है ना रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी प्रोसेस काम नहीं करता है, तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट नहीं करना है, ठीक है। देखिए मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का है ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है। आपको नीचे रीसेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की heating की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले ना दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए, ठीक है। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितना ही प्रोसेस आपको बताया सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपके फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहाँ पर आपको चले जाना, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपका मोबाइल फ़ोन हीट कर रहा है। क्योंकि देखिए इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से आपका मोबाइल फ़ोन हीट कर रहा है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।